बस ये दो चीज़ें आप अपने अपराजिता के पौधे पर इस्तेमाल करिए और फिर देखिए दोस्तों कैसे मुरझाया हुआ अपराजिता का पौधा भी दोबारा से हरा भरा हो जाएगा और पूरी सर्दी ढेरों फूल देगा। तो आज की वीडियो में ऐसी यही दो चीज़ों का इस्तेमाल करना बताऊँगी अपराजिता के पौधे पर और इससे क्या क्या फ़ायदा हमारे पौधे को मिलेगा मिलेगा दोस्तों। हमारा जो अगर पौधा बिल्कुल सूख गया है, मुरझा गया है तो दोबारा से हरा भरा होकर फूल देने लगेगा दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, और सबसे पहले हम बात करते हैं अपराजिता के पौधे के बारे में। अपराजिता का जो पौधा हमारे घर के लिए काफ़ी शुभ माना गया है, बहुत ही सुंदर पौधा है यह, और यह पौधा हम बहुत ही फलदायी पौधा है। यह हमारे घर की नेगेटिव एनर्जी को दूर करता है, पॉजिटिव एनर्जी का संचार करता है। यह हमारे घर के वास्तु दोषों को दूर करता है और भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का बहुत ही प्रिय पौधा है। यह जो पौधा है यह दो रंगों में आता है, एक सफ़ेद में और एक मैं जैसा कि दिखा रही हूँ जो पर्पल है, ब्लू कलर का। इसकी जो शेप है वो ऐसे शंख टाइप में होती है, शंखनुमा होती है, तो इसको शंख पुष्पी भी कहते हैं। बहुत ही शुभ और बहुत ही पवित्र पौधा माना गया है। तो मेरे हिसाब से ये हर घर में दोस्तों होना ही चाहिए। अगर इसकी मैं मेडिकल वैल्यू के ऊपर बात करूँ तो मेडिकल वैल्यू भी इसकी काफ़ी ज़्यादा है। बहुत सारी बीमारियों में ये काम आता है और आयुर्वेद में इसका काफ़ी ज़्यादा उल्लेख किया गया है, काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में बताया गया है। इसकी जो पत्तियाँ हैं, इसकी जो जड़ है, इसके जो तना है और इसकी जो फूल है वो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारे शरीर के ऊपर। इसके अगर फूल की हम चाय बनाकर पीते हैं तो एक एक एनर्जी बूस्टर की तरह काम करता है। बहुत सारे रोगों में, बहुत सारी बीमारियों में ये काम आता है दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे फ़ायदे वाला पौधा है ये, तो ये तो होना ही चाहिए हमारे घर में। और आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर इसके फूल होते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। और आपने देखा होगा कि बारिश के दिनों में इसके इसके फूल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आते हैं, मतलब बारिश में काफ़ी ज़्यादा खिलते हैं, लेकिन जैसे जैसे सर्दियाँ स्टार्ट होती है इसमें फूल आने बंद हो जाते हैं, इसकी पत्तियाँ पीली पड़ जाती है। तो ऐसा क्यों, कौन, क्या कारण है जिसकी वजह से ये फूल देना बंद कर देता है? और इस, ऐसा हमें क्या करना चाहिए जिससे ये आने वाली सर्दी में जो पौधा है वो मुरझाया, मुरझाए ना, सूखे ना और ढेरों फूल दें। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें करना क्या है कि सबसे पहले जितने भी डेड फूल है इसके वो बिल्कुल हटा देने हैं। जितने भी आपके प्लांट के ऊपर डेड फूल बन गए हैं तो वो तो आपको बिल्कुल हटा देने हैं। दूसरा हमें क्या करना है कि जो इसकी जो जितनी फलियाँ बनी हुई हैं उसको भी हटा देना है, क्योंकि जो पौधा है, पौधे की मोस्टली जो एनर्जी है वो इन फलियों में बीज होता है, उनको पकाने में लग जाती है, जिससे हमारे पौधे में है ना वो बिल्कुल एनर्जी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, उनको पकाने में लग जाती है और वैसे ही इसमें है ना एनर्जी ख़त्म हो जाती है, तो जो फूल है ना वो देना बंद कर देता है, पत्तियाँ पीली पड़नी शुरू हो जाती है। तो ये काम तो आपको करने हैं, इसके डेड फूल हटा देने हैं और इसमें जो जो बनी हुई है फलियाँ बनी हुई हैं वो भी बिल्कुल हटा देनी है। दो तीन फलियाँ आप रख सकते हैं उसको बीज को बनाने के ऊपर कि आने वाले टाइम में जब आप, आप उसको बीज से ग्रो कर सके, अगर आपने और पौधे लगाने हैं।
तो इसमें बहुत सारी फलियाँ हो जाती है, इतनी सारी फलियाँ हो जाती है, जितने फूल होंगे उतनी ही फलियाँ आ जाएँगी। और फिर ये जो पौधा है ये बिल्कुल इनको बीजों को पकाने में लग जाता है। तो आपको अगर अपने पौधे की ग्रोथ और ज़्यादा करनी है, आप अपने पौधे को हरा भरा रखना चाहते हैं, तो ये काम आपको करना है सबसे पहले दोस्तों कि इनके डेड जो फूल बन गए हैं वो हटा देने हैं और इसकी जो फली है वो भी बिल्कुल हटा देनी है। ये काम आपको सबसे पहले करना है। दूसरा ये है कि आपने देखा होगा, जैसे मैंने कि बताया कि इसकी जो इसमें है ना, जैसे बरसात के मौसम में, श्रावण मास में इसमें काफ़ी ज़्यादा फूल आते हैं और सर्दियाँ आते आते बंद हो जाते हैं। तो इसमें क्या, जैसे सावन मास में बारिश होती है और बारिश में इसमें पानी की प्रॉपर मात्रा बनी रहती है, लेकिन इसमें है ना पानी की का हमें ध्यान रखना है। अगर पानी की कमी हो जाएगी तो भी यह पौधा फूल देना बंद कर देता है, इसकी पत्तियाँ पीली पड़ जा पड़ती है और ये बिल्कुल बेजान सा बिल्कुल सूख जाता है। तो पानी का हमें ध्यान रखना है, इसकी मिट्टी में हमेशा नमी बनी रही रहनी चाहिए और इसके इसके तभी हमारा जो पौधा है वो अच्छे से ग्रो करेगा। बात करते हैं कि ऐसा कौन सा फर्टिलाइज़र हम इस टाइम दे सकते हैं जिससे हमारा पौधा सूखे ना, मुरझाए नहीं आने वाले सर्दी के टाइम में और ढेरों फूल दे। तो दोस्तों ये है, जैसे वो आती है ना सरसों, सरसों है ये, और ये जो मसालों में हमारे काम आती है, किचन में जो हम काम में लेते हैं, वो ये वाली सरसों है। इसको हम है ना एक चम्मच के हिसाब से उसमें मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे और इसका हम लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर तैयार करेंगे। और ये जो हमारे पौधों को, पौधे को है ना गर्माहट देगा, ये जो है ना इसकी तासीर थोड़ी गर्म वाली होती है, तो इसको है ना जैसे हम, हमारा शरीर नहीं है कि हम सर्दियों में गर्म चीज़ें खाते हैं जिससे हमारा शरीर गर्म रहता है और हमें ठंड नहीं लगती, तो वही हम अपने प्लांट के लिए अप्लाई करेंगे। तो ये जो फर्टिलाइज़र है, लिक्विड फर्टिलाइज़र हमें जो इसका बनाया है सरसों का, वो बिल्कुल सरसों के दानों का, वो हमें जो पौधे का ना वो गर्माहट देगा, तो हम इसकी जड़ों में डालेंगे और इसको हम है ना ऐसे चौबीस घंटे के लिए छोड़ देंगे। चौबीस घंटे बाद हम अपने पौधे पर इसको अप्लाई करेंगे दोस्तों। तो इसमें अभी चौबीस घंटे हो गए हैं, चौबीस घंटे बाद हम अपने पौधे पर इसका इस्तेमाल करेंगे और ये बिल्कुल बढ़िया जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र बनकर तैयार है। सरसों के दानों का हमने पीस के बनाया है और ये हमारे पौधों को जैसा कि मैंने बताया गर्माहट देगा, तो बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा और हमारा पौधा है ना पूरी सर्दी है ना सर्दी से बचा रहेगा। इस पर जैसे आने वाले टाइम में दोस्तों कोहरा भी होगा, ओस भी इसके पत्तों पर पड़ेगी, तो इसकी वजह, इसकी वजह से हमारा जो पौधा ख़राब होगा। अगर हम ये चीज़ें इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल इस टाइम पर करेंगे तो हमारा पौधा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और पूरी सर्दी हरा भरा रहेगा, फूलों से भरा रहेगा दोस्तों। तो इसमें मैंने आधा पानी ऐड कर लिया है और इसकी जड़ों में हम डाल देंगे। जितने भी अपराजिता के पौधे हमने लगाए हुए हैं सब में मैं जड़ों में इस्तेमाल करने वाली हूँ। और ये देखो छोटा सा मैंने पौधा बिल्कुल छोटे से गमले में लगाया हुआ है, इसको मैं भी मैं इसका इस्तेमाल करने वाली हूँ ताकि मेरा जितने भी मेरे अपराजिता के पौधे हैं उसका बचाव हो सके आने वाली सर्दी में।
दूसरा ये है कि हम इसकी जो पत्तियों पर है ना एप्सम सोल्ट का स्प्रे करेंगे, क्योंकि अभी है ना ओस गिरनी शुरू हो, अभी तो ओस गिरनी शुरू हो गई है और हमारी पत्तियाँ ना ऐसे सफ़ेद सफ़ेद हो जाती है, सफ़ेद होकर फिर पीली पड़ जाती है, बिल्कुल ख़राब हो जाती है पत्तियाँ, जिसकी वजह से है ना इसमें फूल आने बिल्कुल बंद हो जाते हैं और ये जो पौधा है ना बिल्कुल मुरझा जाता है, मतलब इसमें ना तो फूल रहते हैं ना पत्तियाँ आती है और बेजान सा हो जाता है। तो इस ऐसा हमारे पौधे पर ना हो इसलिए हमें एप्सम सोल्ट का इस्तेमाल करेंगे इसकी पत्तियों पर, ताकि ओस का, कोहरे का इनकी पत्तियों पर असर ना हो। और ये चीज़ों को अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारा पौधा है ना आने वाले सर्दी के मौसम में जैसे कोहरे से भी बचा रहेगा, ओस से भी बचा रहेगा और पूरी सर्दी बिल्कुल हरा भरा रहेगा। आप देख सकते हैं मेरे पौधे में कितने ढेरों सारे फूल आए हुए हैं। आप देख सकते हैं मेरी पत्तियाँ, मेरे पौधे की पत्तियाँ कितनी ग्रीन हैं। तो अभी तो बिल्कुल सुबह का टाइम है, पूरी तरह फूल इसके खिले भी नहीं हैं और आप देख सकते हैं मेरा जो पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल बेल की तरह बढ़ रहा है। और इस टाइम में भी मैं ये ये यही रीज़न है कि मैं टाइम टू टाइम इस तरह की चीज़ें के अपने पौधे पर इस्तेमाल करती हूँ, ताकि मेरा पौधा है ना वो सर्दी से, कोहरे से, ओस से, हर चीज़ से बचा रहे और मेरे गार्डन में प्रॉपर ये ऐसे ही लहराता रहे दोस्तों। और आप कैसी लगी आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो।